आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ इक मिल्िग्राम कोपर में तो गिवन डेट आज़ तो तोटल नावर फ्री एलेक्टरों जे इनमें टोटल कितना चार्ज होगा ये हम्मारे को-फाइंड करना हփ तो हम सबसे पहले देखते हैं कि हमारे पास free electron है कितने हैं हमारे पास अब हमें पता है कि 63.5 atomic weight है उसका यानि हमें यह पता होना है चाहिए कि 63.5 gram में एक mole copper होगा 1 mole copper अगर 63.5 gram में 1 mole copper है तो 1 gram में हमारे पास नहीं हमें दिया गया है 1 miligram copper दे रखा है नहीं 1 by 1000 अब हमें पता है कि 1 by 1000 gram में कितने कोपर होगा कितने कितने mole copper होगा एक्स mole कोपर होगा अब हमें एक information और पता होनी चाहिए एवगेडरो नंबर दे रखा है यानि एवगेडरो नंबर क्या होता है 1 mole is equals to एवगेडरो नंबर होता है 6.02 इंटू 10 to the power 23 यानि एक mole के अंदर 6.02 इंटू 10 to the power 23 units होती है यानि अगर 1 mole हमने कोई atom लिया तो 1 mole atom लिया तो उसमें 6.02 इंटू 10 to the power 23 atoms होंगे यानि अगर हमने 1 mole copper atom लिये तो उसमें 6.63.5 gram में 6.02 इंटू 10 to the power 23 copper atoms होंगे और अगर हमने 1 by 1000 लिया तो x mole copper होंगे तो हमारे पास total अब हम सबसे पहले moles निकाल लेते कि copper के moles कितने है अगर 63.5 ratio ले लेंगे हम अपन 1 by 1000 is equal to 1 mole copper तो हमारे पास अगर 1 by 1000 gram copper है तो कितने moles होंगे तो x equals to 1 upon 63.5 into 1 by 1000 तो वो भी 1 upon 1 by 1000 हो जाएगा तो हमारे पास total जो number of moles है वो होगा यह जाएगा 0.015 7 4 into 10 to the power minus 3 यह हो गया number of moles अब हमें पता है कि एक mole के अंदर 6.02 into 10 to the power 23 atoms है तो हम क्या करेंगे number of atoms हैंगे number of atom यह कितना होगा x into x into 1 mole है नंबर of units 6.02 into 10 to the power 23 यह जाएगे number of atoms यह जाएगे यह हो जाएगे हमार पास number of atoms और यह equal है 0.0975 into 10 to the power 23 यह इसको इसे भी लिख सकते है 9.75 into 10 to the power 21 यह हो गया हमार पास number of atom अब हमें पता है कि एक atom पे एक free electron है तो हमें क्या find करना है charge प्रजिस अगर एक atom पे एक free electron है तो हमार पास total number of free electrons कितने होगे number of free electron वो equal हो जाएगा 9.75 into 10 to the power 21 into यही हमारी number of free electrons होगे अब हमें charge निकालना है इन free electrons की वज़े से वही हमसे पूछा है कि what is the charge produced by the free electron अब इतने atoms की इतने electrons की वज़े से charge कितना होगा यही हमारे को find करना है charge होगा हमारा 9.75 into 10 to the power 21 into 1.6 into 10 to the power minus 19 यह होता है charge on electron into number of electron से हमारा total charge है जाएगा तो यह होगा हमारा हम यहां पे छोटा सा time भूल गए है जैसे कि यह यहां पे 10 to the power minus 3 लिखा हुआ है हमने जब यहां पे moles को number of atoms में convert किया था तो हमने एक time नहीं लिखी थी 10 to the power minus 3 तो हम उसको अब लिख देते हैं यहां 10 to the power minus 3 और यहां पर भी आएगा 10 to the power minus 3 तो हमारे हर टर्म 10 to the power minus 3 टाइम से multiply हो जाएगी तो यहां पर भी आएगा हमारे पास 10 to the power minus 3 यानि हर टर्म में हमने 10 to the power minus 3 कम multiply किया था तो अगर यहां पर 10 to the power minus 3 हो जाएगा तो अब हम इसको multiply करेंगे तो हमारा answer क्या होगा अगर हम 9.75 को 1.6 से multiply करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 15.6 अगर 10 to the power 23 10 to the power minus 19 तो इसको क्या लिखेंगे 10 to the power 21 minus 19 minus 3 तो यह कितना हो जाएगा 15.6 into 10 to the power 21 minus 19 2 minus 3 minus 1 तो इसको क्या लिखेंगे 15.6 by 10 और यह हो जाएगा 1.56 कुलम्ब हमें यहां से मिला था मोल्स को हमने मल्टिप्लाय करके number of atoms find किया number of atoms से हमने number of electrons find किया और number of electrons से हमने total charge निकाला और वो चार्ज आया 1.56 into 1.56 कुलम्ब हम देखते हैं कि हमारा यह पार्ट करेक्ट हो गया? यह हमारा कुशन कम्प्लीट हो गया?